नमस्कार दोस्तों, बॉडी बनाने का तरीका आज हम जो आपको टॉपिक बात करने जा रहे हैं, बहुत से लोग उसके बारे में मुझसे पूछते हैं कि सर बॉडी बनाने का सही तरीका क्या है, प्लान क्या है, हम उसे अपना जो इंटरनल हेल्थ है उसे कैसे सुधारें, इस पे आप कोई वीडियोस बनाइए। तो आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही लेंथी वीडियो बनाने जा रहा हूं जिसका नाम है बॉडी बनाने का तरीका। जी हाँ दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। मस्कुलर बॉडी इम्प्रेसिव लगता है, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि एक दिन में तो नहीं बनता है और कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। इसके बाद जो रिजल्ट देखेंगे तो आप भी खुश होंगे। कैसे शुरू करें ये सफ़र मस्कुलर बॉडी बनाने का? बॉडी बनाने का तरीका यहाँ पर मैं आपके सामने प्रस्तुत करूँगा जो आप अवश्य आजमाएं और मेरा ये जो वीडियो है इसे आप लोग अंत तक देखें तो आपको आपको फ़ायदा मिल सके। चलिए बॉडी बनाने का तरीका प्लान के बारे में समझ लेते हैं। पहले बॉडी बनाने के लिए आपको जो प्लानिंग करनी होगी इसमें समय की ज़रूरत है, आपको समय देना बहुत ज़रूरी है। आहार की और दृढ़ निश्चय की, क्योंकि एक दिन में बॉडी नहीं बनता है। दो साल के बाद सही रिजल्ट देखेंगे। एक दिन <clears throat> plan बनाने में और मंथली प्रोग्रेस चार्ट, फिर उसके बारे में सारी जो भी टिक मार्क्स है आपको उसमें पूरा ध्यान देना होगा, उसके बाद ही आपकी बॉडी बनेगी। तो एक सही तरीका क्या है, चलिए पहला देख लेते हैं, टाइम मैनेजमेंट। जी हाँ दोस्तों, बॉडी बनाने के लिए जिम में आपको एक घंटे तो बिताने हैं हफ्ते में पाँच दिन के लिए। शेड्यूल में ऐसा अरेंज करें कि आपको सवेरे ये क्रिया कर सके, मतलब सुबह सुबह आप जाएं जिम में और ये क्रिया करें। आहार की बात करें तो सही आहार खाना और समय सार खाना ज़रूरी है। तो ये आपके बजट और टाइम मैनेजमेंट से जुड़ी है। माइंडसेट भी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपने माइंडसेट चेंज नहीं किया है तो आप लोग अवश्य कीजिए, क्योंकि माइंडसेट चेंज करने के बाद ही बहुत सारी चीज़ें आप ऐसी होगी जो आप रूटीन में खा रहे हैं लेकिन आपको उसको बदलाव करना होगा। दृढ़ निश्चय, बड़े से बड़ा चीज़, बड़े से बड़े <clears throat> लोग जो है दृढ़ निश्चय के बिना कुछ नहीं कर पाते हैं। तो आपको दृढ़ निश्चय करना होगा कि रोज़ मैं जिम जाऊंगा पाँच दिन, इसके बाद मैं दो दिन आराम करूंगा, लेकिन ये क्रिया आपको करती रहनी है। आपको अपना अंदरूनी हेल्थ वो कैसे सुधारे उसके बारे में देख लेते हैं। बॉडी बनाने के लिए पहला बॉडी बनाने का जो उपाय है कि अपना स्वास्थ्य सुधारे, यानी कि पाचन तंत्र सुधारे। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दी दी है। अब आपको एक दो दिन डिटॉक्सिफिकेशन करें, यानी कि उपवास करें और शरीर का मेटाबॉलिज्म सुधारे। तो जो आहार आप लेंगे उसमें से पोषक तत्वों का सही एब्जॉर्प्शन होगा और इसमें जो है आपको भी परेशानी जो भी है उसका हल होगा, तो ये अवश्य आजमाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बॉडी बनाने के क्या क्या उपाय हैं, यानी कि आहार क्या क्या लेने हैं आपको। आमतौर पर लोग ज़्यादा कार्बोहायड्रेट वाले आहार खाते हैं। बॉडी बनाने का जो तरीका है उसमें आहार वो लोग जो है बहुत खाते हैं, लेकिन प्रोटीन की मात्रा और फैट्स की मात्रा ज़्यादा होना चाहिए और कार्बोहाइड्रेट्स कम होना चाहिए। बॉडी बनाने के टिप्स में आहार में प्रोटीन इस तरह शामिल करें। देख लेते हैं वेजिटेरियन लोगों के लिए क्या क्या है। दूध एक उत्तम सोर्स है प्रोटीन का। दूध, दही, पनीर, इसका आप सेवन कीजिए। दो लीटर तक रोज़ाना दूध पीने से आपको पूरी मात्रा में प्रोटीन और कैल्शियम मिलता है, तो मांसपेशियों में जो और हड्डी को मजबूती मिलती है। आप दाल, राजमा, सोयाबीन, चना, मटर खाएं। सिर्फ सोयाबीन है जिससे सभी अमीनो एसिड है। दूसरी चीज़ों को मिक्स करते खा करके खाएं ताकि सभी अमीनो एसिड मिले आपको। कम से कम रोज़ दो सौ ग्राम प्रोटीन युक्त आहार होना चाहिए। और फैट्स की बात जब आती है तो डालडा यानी कि <clears throat> न खाए, बाकी शुद्ध देसी घी ज़्यादा खाना खाए ताकि आपका जो है पाचन क्रिया भी अच्छा रहे। और साथ में आपको सौ से दो सौ ग्राम तक काजू भी आप ले सकते हैं। सूखा खोपरा भी उत्तम सोर्स है फैट्स के लिए। नॉन वेजिटेरियन की बात करें तो उनके लिए सबसे बेस्ट है चिकन, फिश और मीट। जी दोस्तों, अब एक्सरसाइज की बात करते हैं। एक्सरसाइज में आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए हर रोज़ एक घंटे तक व्यायाम ज़रूरी है, मगर कंटिन्यूअस नहीं। एक सेट करें, पाँच मिनट आराम करें, फिर शुरू करें। एक्सरसाइज शुरू करें उसके पहले दूध, शहद और केले का सेवन और बाद में हाई प्रोटीन फूड ले, जैसे नट्स, दाल, चिकन, अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो। टू बॉडी इमीडिएटली आपकी मांसपेशियों में निर्माण शुरू कर दे। व्यायाम भी अलग अलग करें और इससे क्या होगा कि आपकी स्टेमिना, आपकी जो ट्रेनिंग है वो बढ़ेगी। सबसे पहले पहले स्ट्रेच कर लीजिए ताकि बॉडी जो है वो रिलैक्स हो जाए पूरी तरह से, एंड then you can, आप आराम से जो है वो बॉडी का जो मसल है उसको स्ट्रेच कर सकते हैं। बॉडी के मसल्स बनाने के लिए वेट ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। इसमें आप डम्बल्स द्वारा शुरू करें, पहले पाँच दिनों के लिए पाँच किलो से शुरू करें, माफ़ कीजिए, एक महीने के अंदर दस किलो तक पहुंच जाए, फिर पंद्रह, फिर बीस। बॉडी बनाने का तरीका है कि मसल को इतना एक्सरसाइज करे कि मसल फाइबर थोड़ा सा टेयर हो और फिर आहार से मांसपेशियां बन के मसल टिश्यूज़ में वृद्धि होती है। ज़्यादा वजन से मसल टेयर रिपेयर क्रिया तेज होती है। एक बात अवश्य ध्यान रखें कि इमीडिएटली आप लोग जैसे जब जिम शुरू करते हैं तो ज़्यादा वजन वाली चीज़ें ना उठाएं, क्योंकि इससे क्या होगा आपको मतलब कुछ अगर हो जाता है आपकी बॉडी में तो फिर आपका मन पूरी तरह से टूट जाएगा और जिम जाना बंद हो जाएगा। तो स्लोली स्लोली कीजिए और हमेशा प्रोत्साहित रहिए। अब सिक्स पैक की बात करें तो इसका <clears throat> pullup से शुरू करें, एक बार में हो सके इतना करें, रेस्ट करें और फिर शुरू करें, ऐसा पांच बार करें। एक अब व्हील का सहारा लें और घंटों पर उसी पर रहें, मतलब व्हील के सहारे से आप लोग एक्सरसाइज कीजिए। हाथों से अब व्हील पकड़कर कमर को आगे देखेंगे, धकेले और फिर शरीर को आगे ले जाएं और फिर पीछे की तरफ आएं, ये रिपीट करें। जी दोस्तों, बॉडी बनाने के तरीके ये भी हैं कि वेट ट्रेनिंग पर अवश्य ध्यान दें और अपने आर्म्स, शोल्डर्स, थाई और एब्डोमेन को एक्सरसाइज करें। एक दिन आर्म्स को करें, दूसरे दिन शोल्डर्स, तीसरे दिन एब्डोमेन, और ऐसा करते रहें ये प्रक्रिया अलग अलग सेट में, ताकि ऑल राउंड डेवलपमेंट आपकी बॉडी में हो। और उसके बाद व्यायाम करने के बाद आप रेस्ट अवश्य लें दो दिन का, ताकि आपकी बॉडी में जो भी आपने स्ट्रेच किया हुआ है वो पूरी तरह से रिलैक्स हो। बॉडी बनाने के लिए खास फॉर्मूलेशन मिलते हैं, जैसे क्रिएटिनिन और वे पाउडर हो गया है जो बाज़ार में आपको मिल जाएंगे, लेकिन मैं इसकी सलाह बिल्कुल नहीं देता हूँ। नेचुरल बॉडी बनाना बहुत ज़रूरी है और स्टेरॉइड से बिल्कुल दूर रहिए। बहुत से जिम जो है स्टेरॉइड का इस्तेमाल करने लगे हैं बॉडी बनाने के लिए ताकि उनको तुरंत रिजल्ट मिले, लेकिन मैं इसकी बिल्कुल सलाह नहीं देता हूँ आपको। बॉडी बनाने के जो घरेलू उपाय हैं वो ज़्यादा बेहतर है इससे अच्छा। तो जिम नहीं जाना है तो <clears throat> आप बाल्टी में रेत भर लीजिए और फिर वेट ट्रेनिंग करिए घर पे ही। बॉडी बनाने के घरेलू तरीके जो है वो <clears throat> ईंट और पत्थर को भी आप वजन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और बड़ी थाली में रेती भर दें और उसे दो थाली के पाइप के एंड में बांधने तो होममेड जो है आपका वो बारबेल हो जाता है और उससे भी आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। बॉडी बनाने के लिए आयुर्वेदिक जो टिप्स है वो मैं आपको दे देता हूँ। सबसे पहला यह है कि सेहत बनाने के टिप्स में योग्य आहार खाएं, फ्रेश एयर और सनलाइट में रहें, व्यसन मुक्त रहें और अपने पाचन का ख्याल रखें। साथ में बॉडी बनाने के लिए आयुर्वेदिक मेडिसिन भी लें, जो मैं <clears throat> आपकी मांसपेशियों में वृद्धि का सहायक बने। अश्वगंधा चूर्ण हो गया, उदारकंद हो गया, मुसली हो गए, शतावरी चूर्ण को घी और दूध में मिला के दिन में दो बार सेवन कीजिए। दूसरा है गाजर का रस, पालक का रस और ऐसे वेजिटेबल जूस का सेवन भी आप कर सकते हैं। घी में खजूर और गुड़ मिला के खाएं। गुड़ और तिल का सेवन भी कर सकते हैं। ये बॉडी बनाने के तरीके को डिसिप्लिन से अपनाएंगे आप तो आपका बॉडी अवश्य बनेगा एक साल के भीतर, और आप देखेंगे बहुत सारा बदलाव आया आपकी बॉडी में और फिट दिखाई देंगे और मसल भी उभर जाएंगे। दोस्तों, अगर इस वीडियो जो मैंने जिम पे बनाया, अगर आपको और भी किसी प्रकार का वीडियो चाहिए जो आप देखना चाहेंगे तो आप कृपया करके मुझे लिख दीजिए और कमेंट में, और मैं आपको ऐसे वीडियोस बनाऊंगा। और आप हमारा चैनल सब Seekhe Samajhe और सब्सक्राइब करें, मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता रहूँगा। अंत में thanks for watching.